नमस्कार, study with JR YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम मुस्लिम विवाह के बारे में पढ़ेंगे और जैसा कि आप जानते हैं कि रिट का ये लेक्चर 27 है। अब तक 26 लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपने नहीं देखे तो आप वहां से सारे वीडियोस देख सकते हैं, आपके रिट में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और आज हम पढ़ रहे हैं मुस्लिम विवाह, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि रिट के सिलेबस के अंतर्गत हम विवाह के बारे में पढ़ रहे थे, तो विवाह के अंदर एक टॉपिक मुस्लिम विवाह का भी आता है। इससे पहले हमने हिंदू विवाह डिटेल में पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे मुस्लिम विवाह के बारे में। तो मुसलमानों में विवाह के लिए निकाह शब्द का प्रयोग किया जाता है। जो मुस्लिम विवाह होता है वहाँ पर विवाह के लिए निकाह शब्द का प्रयोग किया जाता है, अर्थात मुस्लिम विवाह को निकाह भी कहते हैं, जिसका शाब्दिक अर्थ है नर नारी का विषयी समागम। निकाह का शाब्दिक अर्थ क्या हो गया? नर नारी का विषयी समागम। मुस्लिम कानून के अनुसार विवाह एक सामाजिक या बिना शर्त का दीवानी समझौता है, जिसका उद्देश्य घर बसाना, संतान उत्पत्ति और उन्हें वैधता प्रदान करना है। मुस्लिम विवाह एक धार्मिक संस्कार नहीं वरन एक दीवानी समझौता होता है। जो मुस्लिम विवाह होता है वो एक धार्मिक संस्कार नहीं होता है, बल्कि क्या होता है, एक दीवानी समझौता होता है। जैसा कि पहले हमने हिंदू विवाह पढ़ा था तो उसमें हमने देखा था कि हिंदू विवाह जो होता है वो एक धार्मिक संस्कार होता है, जबकि जो मुस्लिम विवाह होता है ये धार्मिक संस्कार नहीं होता, बल्कि एक दीवानी समझौता होता है। चलिए अब देखते हैं इसकी परिभाषा के बारे में। तो परिभाषा में सबसे पहले जो परिभाषा ली है वो मैंने ली है डीएफ मुल्ला जी की। मुस्लिम विवाह की परिभाषा देते हुए डीएफ मुल्ला कहते हैं कि निकाह यानी कि विवाह जो है एक शिष्ट सामाजिक समझौता है, जिसका उद्देश्य संतान उत्पन्न करना एवं उनको वैध घोषित करना है। इसके अलावा नेक्स्ट जो परिभाषा है वो है के एम कापड़िया की। ये क्या मानते हैं कि इस्लाम में विवाह एक अनुबंध है जिसमें दो साक्षियों यानी कि प्रत्येक पक्ष में से एक साक्षी होता है, इनके हस्ताक्षर होते हैं। इस अनुबंधन का प्रतिफल मेहर वधू को दिया जाता है। इसकी रकम कानून द्वारा निर्धारित नहीं होने से एक दिनार से ऊपर घटती बढ़ती रहती है। तो इस तरीके से ये जो दो इम्पोर्टेंट परिभाषा हैं ये इसमें मैंने आपके लिए ली है। इन परिभाषाओं से ये बात स्पष्ट होती है कि जो मुस्लिम विवाह होता है वो एक सामाजिक समझौता है। विधि द्वारा मान्य समझौते के तीनों आवश्यक तत्व कौन-कौन से? प्रस्ताव, स्वीकृति और प्रतिफल, ये तीनों मुस्लिम विवाह में सम्मिलित होते हैं। चलिए अब बात करते हैं मेहर की। देखिए जो सेकंड जो परिभाषा है इसमें एक वर्ड आया है मेहर। तो ये जो मेहर होता है ये क्या होता है, इसके बारे में हम डिटेल में बात कर लेते हैं कि मुस्लिम विवाह में मेहर होता क्या है। तो देखिए जो मुस्लिम विवाह है इसमें विवाह के समय लड़के की ओर से लड़की को मेहर अर्थात कुछ धनराशि दी जाती है या देने का वचन दिया जाता है। कुछ धनराशि या तो उस समय दी जाती है या फिर देने का वचन दिया जाता है, ये मेहर कहलाती है। और सामाजिक और कानून दृष्टि से भी स्त्री को मेहर प्राप्त करने का अधिकार दिया गया है। मेहर होने से पति द्वारा पत्नी को तलाक दिए जाने की संभावना कम रहती है। मेहर के मुख्य चार प्रकार हैं। कौन-कौन से चार प्रकार हैं मेहर के? तो सबसे पहले है निश्चित मेहर, यानी कि यह वह मेहर है जो दोनों पक्षों द्वारा विवाह के पूर्व या विवाह के समय निश्चित रूप से तय कर ली जाती है, इसे कहते हैं निश्चित मेहर। दूसरे नंबर पे आता है उचित मेहर। उचित मेहर क्या होती है? यह वह मेहर है जिसे अदालत निश्चित करती है, इसे अदालत निश्चित करती है। इस मेहर का निर्धारण मुस्लिम कानून शरीयत के अनुसार भी हो सकता है। और तीसरे नंबर पे आती है सत्वर मेहर। सत्वर मेहर क्या है? इस मेहर के लिए पत्नी द्वारा जब भी मांग की जाती है तभी फौरन उसे देनी पड़ती है, तो ये वाली मेहर कहलाती है सत्वर मेहर। नेक्स्ट है स्थगित मेहर। यह वह मेहर है जो विवाह के समाप्त होने पर चुकाई जाती है। स्थगित मेहर जो होती है वो विवाह के समाप्त होने पर चुकाई जाती है। इस प्रकार के मेहर का प्रचलन मुसलमानों में सबसे अधिक होता है। तो ये चार प्रकार हमने मेहर के देखे, कौन-कौन से हैं। सबसे पहले नंबर पे है निश्चित मेहर, दूसरे नंबर पे है उचित मेहर, तीसरे नंबर पे है सत्वर मेहर और चौथे नंबर पे है स्थगित मेहर। चलिए अब देखते हैं मुस्लिम विवाह के प्रकार। मुस्लिम समाज में ये निम्न प्रकार के विवाह पाए जाते हैं। कौन-कौन से हैं? सबसे पहले नंबर पे लिया है vaid vivah. vaid vivah क्या होता है? ऐसा विवाह जो मुस्लिम विवाह की समस्त शर्तों को पूरा करते हुए किए गए हों वो vaid vivah कहलाता है। मतलब जो विवाह मुस्लिम विवाह की जो जितनी भी शर्तें होती हैं उनको पूरा करते हुए किया जाता है तो वो vaid vivah कहलाता है। इसको निकाह, सही या उचित विवाह भी कहते हैं। हमारे देश के अधिकांश मुसलमानों में विवाह के इसी स्वरूप का प्रचलन है। जो अधिकांश मुसलमान हैं वो उनमें इसी प्रकार का विवाह प्रचलित है। इस विवाह की प्रकृति आमतौर पर तब तक स्थायी होती है जब तक कि कोई पक्ष दूसरे पक्ष को तलाक नहीं दे। इस प्रकार के विवाह में वर और वधू की स्वीकृति आवश्यक होती है। मतलब ये जो विवाह होता है इसमें वर और वधू की स्वीकृति भी आवश्यक होती है। नाबालिग होने की स्थिति में संरक्षक की अनुमति या स्वीकृति आवश्यक होती है। अगर इसमें बच्चे जो होते हैं वो नाबालिग होते हैं, लड़का और लड़की, तो उसमें उनके संरक्षक की अनुमति या स्वीकृति भी आवश्यक होती है। प्रत्येक पक्ष में एक साक्षी होता है तथा काजी की उपस्थिति भी अनिवार्य होती है। इसमें क्या होता है कि प्रत्येक पक्ष में एक साक्षी होता है और काजी भी होता है। इस प्रकार का विवाह शिया सुन्नी दोनों ही संप्रदायों में ज़्यादा प्रचलित है। नेक्स्ट है mutah vivah. मुस्लिम विवाह के प्रकार में पहले हमने देखा vaid vivah, अब दूसरे नंबर पे आता है mutah vivah. mutah vivah क्या है? इस विवाह की प्रकृति जो होती है अस्थायी होती है। mutah vivah की प्रकृति अस्थायी होती है, अर्थात ये अस्थायी विवाह होता है। अर्थात यह विवाह पति और पत्नी के बीच एक निश्चित अवधि के लिए किया गया है समझौता है। जैसे ही समझौते की अवधि समाप्त होती है विवाह संबंध भी समाप्त हो जाता है। तो ये इस प्रकार का विवाह हो गया। mutah vivah में भी मेहर की रकम निश्चित की जाती है जिसे विवाह की अवधि समाप्त होते ही पति पत्नी को चुकाता है और इस विवाह के द्वारा उत्पन्न संतान को वैध माना जाता है। जो mutah vivah होता है इसमें जो उत्पन्न संतान होती है उसको वैध माना गया है, उसका पिता की संपत्ति पर भी अधिकार होता है, परंतु पत्नी को पति की संपत्ति में अधिकार नहीं होता। मतलब जो संतान उत्पन्न होती है उसका तो अधिकार रहेगा संपत्ति पर पिता की, लेकिन जो पत्नी होती है उसका अधिकार नहीं रहता है। विशेष रूप से ये शिया संप्रदाय में प्रचलित है। तीसरे नंबर का विवाह है fasid vivah. fasid vivah को अनियमित विवाह भी कहते हैं। इस प्रकार के विवाह में यदि कोई मुसलमान पांचवी स्त्री से, किसी मूर्ति पूजक स्त्री से या गवाहों की अनुपस्थिति में विवाह कर ले तो ऐसा विवाह fasid vivah कहलाता है। कौन-कौन सी स्थितियां बताई? जैसे कि आ, कोई मुसलमान जो है वो पांचवी स्त्री से कर ले, मतलब चार उसकी ऑलरेडी पत्नी है और पांचवी स्त्री से वो शादी कर ले, या किसी मूर्ति पूजक स्त्री से, यानी कि जो मूर्ति पूजा करती है उस स्त्री से वो शादी कर ले, या फिर कोई गवाह जो होते हैं पक्ष के जो गवाह अभी बताए जैसे कि, तो उनमें अगर गवाह नहीं है तो भी वो विवाह कर ले, तो इस प्रकार का विवाह जो है वो fasid vivah कहलाता है। ऐसा विवाह उस समय सही विवाह या नियमित विवाह हो जाता है जब पहली चार पत्नियों में से किसी एक को तलाक दे दिया जाए। अगर वो पहले की जो उसकी पत्नी है चारों, तो उनमें से किसी एक को यदि वो तलाक दे दे तो वो जो पांचवा उसने विवाह किया है वो वैध हो जाएगा। स्त्री धर्म परिवर्तन करके मुसलमान बन जाए या बाद में विवाह के लिए गवाही ले ली जाए, तो इस प्रकार का जो विवाह है वो बाद में वैध मान लिया जाता है।
नेक्स्ट, बातिल या अवैध विवाह। मुस्लिम समाज में वह विवाह जो शरीयत कानून की शर्तों के अनुसार नहीं किया गया हो तो वो कौन सा विवाह कहलाएगा? बातिल विवाह। ऐसा विवाह बातिल या अवैध विवाह कहलाता है। मुसलमानों का प्रत्येक कार्य कुरान शरीफ के अनुसार ही होता है। मुस्लिम कानून शरीयत के नाम से पुकारा जाता है। शरीयत किसे कहते हैं? मुस्लिम कानून को। इसके अलावा विवाह के पहले या बाद में ऐसे तथ्य प्रकट हों जो विवाह की वैधता पर प्रहार करते हों, किंतु तब भी पति पत्नी के संबंधों को न रोका जा सकता हो अथवा वे आपस में तलाक लेने पर राजी न हो, तो ऐसा विवाह क्या कहलाएगा? बातिल विवाह कहलाता है। बातिल विवाह का सर्वोत्तम उदाहरण अकबर तथा जोधाबाई का विवाह है। इनका बातिल विवाह ही हुआ था। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में मुस्लिम विवाह हमने कंप्लीट पढ़ लिया। वैसे मुस्लिम विवाह से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, फिर भी जो क्वेश्चन बन सकते हैं आने वाले एग्जाम में वो मैंने इसमें आपको कवर करवा दिए हैं। मुस्लिम विवाह के प्रकार और इसमें जो भी बातें हैं, वैध विवाह, मुता विवाह, fasid vivah और बातिल या अवैध विवाह, इसमें जो भी पॉइंट्स हैं एग्जाम की दृष्टि से वो सारे करवा दिए गए हैं। और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें हम ईसाई विवाह के बारे में पढ़ेंगे। वो भी ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनेगा, छोटा सा वीडियो है, उसमें हम कवर कर लेंगे। तो नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें हमारा विवाह वाला टॉपिक है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।